एक और सुहाना दिन GTA 5 की दुनिया में। और गाइस आज हम लोग फिर से उठ चुके हैं और वेल क्या ही बोलूं, आज भी बहुत ही ज्यादा सुहाना दिन है। चलो चलता हूँ आंटी के पास। ओए आंटी यहाँ पर इनसे पैसे मांगू क्या? हेलो आंटी कैसे हो, पैसे मिलेंगे क्या मेरे को? अबे अबे बोल रहे हैं निकल के भागो यार, मैं जा रहा हूँ गाइस। आप लोगों ने देखा हम लोगों को पैसे भी नहीं मिले। मैंने बहुत कोशिश की गाइस, लेकिन मेरे को कोई पॉकेट मनी नहीं देता है। मैं एक काम करता हूँ भाई, मैं मर जाता हूँ कोने में खड़ा होकर। मरू क्यों? एक काम करते हैं हम लोग गणेश भगवान से मांगते हैं पैसे। भगवान जी मेरे को बहुत अमीर बना दो यार प्लीज, ताकि मैं चॉप को जितना मन उतना चाहूं ट्रोल कर सकूं। एनीवेज गाइस अभी आज सुबह मस्त मस्त दिन है, चलो चॉप के पास चलते हैं और देखते हैं कि हमारा प्यारा दोस्त क्या कर रहा है। आई मीन मर मर तो नहीं ना क्या भाई? हेलो ओए, अबे गराज के अंदर तो नहीं छुप के बैठा है, सामने आ जा। ओए ये देखो चॉप यहीं पर है, कैसा है ब्रो?
अरे फ्रॉस्टी भाई क्या हुआ भाई, सुबह सुबह काय को चिल्ला रहे हो?
अबे चिल्ला नहीं रहा भाई, चलना मेरे साथ, आज करेंगे पार्टी।
फ्रॉस्टी भाई क्या हुआ?
अरे चल आज माइनक्राफ्ट के गांव ले जा रहा हूं मैं तेरे को। पता है आज मैंने एक बहुत ही मस्त चीज डिस्कवर की है।
फ्रॉस्टी भाई अपन लोग अपने वाले सिटी चल रहे हैं क्या?
हाँ हाँ अपन लोग अपने वाले सिटी चल रहे हैं, जिस सिटी में तेरा घर है ना एमरल्ड वाला, उस जगह पे जा रहे हैं गाइस अपन लोग और बहुत मजे करेंगे। लेकिन आज हम लोग पोर्टल से जाने वाले हैं, ठीक है, टेलीपोर्ट नहीं करेंगे। तो I think इसलिए हम लोग को लमार की जरूरत पड़ेगी। फटाफट से मैं लगाता हूँ लमार को कॉल और उसके बाद अपन लोग उसको भी पिकअप कर लेते हैं।
A few moments later.
Alright guys, Lamar हम लोगों को बुला चुका है अपने इस सीक्रेट लोकेशन पर, जहां पर मैं और चॉप जा रहे हैं फुल स्पीड में उसको पिकअप करने के लिए। लेकिन आई थिंक लोकेशन काफी दूर है तो हम लोगों को समय लग सकता है।
फ्रॉस्टी भाई यार तेजी तेजी गाड़ी चलाओगे तो अपन लोग जल्दी पहुंच जाएंगे भाई। मेरे को माइनक्राफ्ट वाली सिटी में ले चलो प्लीज।
ऑलराइट जा रहा हूँ मेरे दोस्त, जा रहा हूँ, बस एक सेकंड रुक जा, अपन लोग पहुंच ही रहे गाइस लोकेशन पर। ऑलराइट ये अपन लोग पहुंच चुके हैं यहाँ पर। लमार हम लोगों का इंतजार कर रहा है। कैसा है ब्रो लमार, आ जाओ जल्दी से बैठ जा।
फ्रॉस्टी भाई अगर लमार बैठेगा तो मैं जा रहा हूँ भाई।
अबे तू क्यों जा रहा है?
अरे फ्रॉस्टी भाई आप दोनों बात करो यार, मैं सीधा पहुंचता हूँ लोकेशन पे।
अच्छा ठीक है ठीक है गाइस, आई थिंक चॉप को पसंद नहीं है वो, तो कोई बात नहीं चॉप ठीक से जाइयो, मर मत जाना ट्रैफिक में। एनीवेज लमार कैसा है ब्रो?
अरे भाई ठीक हो यार, बहुत ज्यादा दिक्कत हो गया भाई, पैसा नहीं है मेरे पास भाई।
अरे ऐसे क्यों बोल रहा है यार, तू तो अजब ही बात कर रहा है। चल चल अपन लोग आज तेरे लिए काम लेके आए हैं, आज मेरे को लेके चल तू लोकेशन पर जहां से अपन लोग माइनक्राफ्ट की सिटी में जाते हैं, और फिर मैं तेरे को बहुत सारे पैसे दूंगा।
अरे यार मेरे पास पैसा भी नहीं है भाई, लोकेशन भी नहीं है, क्या करूंगा मैं, मर जाऊंगा भाई।
अरे अरे मरेगा नहीं भाई, चॉप अभी भागा ना तेरे को देख के, तू कैसे मर जाएगा। एनीवेज गाइस लमार बहुत ज्यादा डिप्रेस लग रहा है। एक काम करता हूँ मैं सीधा माइन शाफ्ट में पहुंच के आप लोगों से मिलता हूँ, और आई होप चॉप भी बहुत ही ज्यादा सेफली पहुंच जा रहे हैं। अंकल सही से जाओ यार, मरने का मन है लगता है लॉस सैंटोस के लोगों को। ऑलराइट गाइस हम लोग पहुंच चुके हैं लोकेशन पर। माहौल बहुत ज्यादा खतरनाक हो चुका है, वेदर जो है बहुत ज्यादा डेंजरस हो चुका है। यार लमार तेरे को ठीक तो लग रहा है ना, चॉप पहुंच गया होगा ना?
अरे भाई मेरे को भी यही लगता है चौक पहुंच गया होगा भाई, नहीं पहुंचा होगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी। अबे मिस कर गए भाई, तुम कहाँ जा रहे हो यार, टर्निंग तो उधर ही थी।
हाँ हाँ सही बोल रहा है। अबे शिट में गाइस मैं मिस कर गया, एक सेकंड रुको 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 रुको, पीछे ही रह गई गुफा। ऑलराइट ये रही गुफा, लेट्स गो, जल्दी से चलते हैं अंदर और वेल पहुंचते हैं। और क्या, आजा मेरे दोस्त जल्दी से चलते हैं अपन लोग, लेकिन पहले ये गेट तोड़ना होगा गाइस, तभी हम लोग जा पाएंगे। ये मारा, अबे ग्रेनेड वापस आ जाती भाई, अभी तो मेरा हालत खराब हो जाता।
अरे भाई ठीक से मारो यार, मेरे को ग्रेनेड लग गया तो भाई दिक्कत हो जाएगा।
अरे नहीं होगा भाई, मैं जा रहा हूं अंदर गाइस, और अब अपन लोग मारेंगे टेलीपोर्ट तगड़े वाला। रेडी हो जाओ, let's do this. Okay guys अपन लोग मार रहे टेलीपोर्ट, अब जल्दी से चलते हैं अपन लोग अपनी सिटी पर और सीधा वहीं पर मिलता हूं आपसे। एंड एंटीना हम लोग पहुंच चुके हैं अपने माइनक्राफ्ट के सिटी में। और वेल मेरे को नहीं पता इसका नाम क्या रखूं, आप लोग कमेंट्स में बता देना। मैं सोच रहा हूं इसका नाम अपन लोग इंद्रप्रस्थ रखे, लेकिन मेरे को पता नहीं, थोड़ा ओल्ड क्लीशे नाम लग रहा है, बट कोई बात नहीं यार, आप लोग डिसाइड करो कमेंट्स में। अगर आप लोगों को ये नाम पसंद आया तो इस वीडियो पे 15 या 20,000 लाइक्स कर दो और मैं समझ जाऊंगा कि यही नाम रखना है। और हाँ, comment में इंद्रप्रस्थ ओपी स्पैम कर दो, मैं भी जानना चाहता हूँ आप लोग को इंद्रप्रस्थ की स्पेलिंग पता है या नहीं। ऑल राइट, ये रहा अपन लोग का घर, देख सकते हो लिखा है फ्रॉस्टी का घर। अबे हटना बुड्ढे, मेरे घर में क्यों घुस रहा है तेरी तो? अबे मेरे घर में घुस रहा है भाई ये।
फ्रॉस्टी भाई मेरे को लगता है उसी का घर है भाई, आप ही घुस गए उसके घर में।
अरे नहीं, ऐसा कुछ नहीं है भाई, हम ही लोग का घर है। एनीवेज गाइस, अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं वेल ये ट्राइडेंट लेकर क्रिएटिव मोड में क्या कर रहा हूँ। बेसिकली आज हम लोग इस ट्राइडेंट की पावर को एक्सप्लोर करेंगे। अरे यार ये घर में घुस जा रहा है भाई, रुको अभी इसको मारता हूं मैं। तेरी तो बुड्ढे कहीं के मेरे बेड पे सोता है, मर जा मर जा भाई तू मर जा।
और फ्रॉस्टी भाई कंट्रोल भाई, आप सो जाओ भाई अपने बेड पे, रात हो गई है वैसे भी।
एनीवेज गाइस, आज हम लोग पावर टेस्ट करने वाले इन जादुई मैजिकल ट्राइडेंट्स की। एंड अभी अभी हो चुकी है सुबह, सो अभी हम लोग जा रहे हैं चॉप के घर पर और इन जादुई ट्राइडेंट से मैं कोशिश करूंगा उसको ट्रोल करने की, और अगर ट्रोल करने में सक्सेसफुल हो पाते तो मजा आ जाएगा। चॉप तू अपने घर में ही है ना?
हाँ फ्रॉस्टी भाई मैं अपने घर पे हूँ, लेकिन आप मेरे को ट्रोल क्यों करने वाले हो भाई?
अरे ट्रोल नहीं करेंगे भाई, वो तो मैं ऐसी ऑडियंस को बोल रहा हूँ। गाइस अपन लोग पक्का ट्रोल करेंगे इसको, देख लेना।
अरे फ्रॉस्टी भाई यार मैंने सुन लिया भाई, आप ट्रोल करोगे मेरे को।
अरे नहीं कर रहा भाई, देख रहे हो इसका घर कितना आलीशान है। चॉप भाई बहुत अमीर लौंडा है, देख रहे हो भाई साहब क्या ही घर बना दिया यार इसने। जिन लोगों को नहीं पता है, अपन लोग ने इसका घर पिछली की पिछली वीडियो में एक्सप्लोर किया था। कैसा है ब्रो, पूरा ऐश कर रहा है कि नहीं?
फ्रॉस्टी भाई बहुत मजा आ रहा है यार, एमराल्ड का घर में ऐश कर रहा हूँ मैं।
हाँ हाँ, गांव वाले तेरे को बहुत इज्जत देते, तू अमीर लौंडा हो गया उन लोग के नजरों में।
हाँ फ्रॉस्टी भाई अमीर लौंडा नहीं, कुत्ता हूँ मैं भाई, कुत्ता हूँ।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है भाई, ये ले मीट खा, ऐश कर, और आज मेरे को दिखाने दे इस ट्राइडेंट की पावर।
अरे फ्रॉस्टी भाई मेरी कमरिया काहे हिला रहे हो भाई?
अरे नहीं ला रहा यार, तेरे को बैठा रहा हूँ, उठा रहा हूँ, टेंशन क्यों ले रहा है। चलो अभी अपन लोग चलते हैं गाइस आगे और आप लोगों को पोर्ट्रे करता हूँ कि कितनी जबरदस्त पावर्स है। और कोई comment में भी नहीं बोलेगा क्रिएटिव मोड में क्यों, क्योंकि क्रिएटिव मोड के बिना मैं पावर्स आप लोगों को दिखा नहीं सकता इस ट्राइडेंट की। सो प्लीज बर्दाश्त कर लो, ठीक है। ये है हम लोगों का एयर ट्राइडेंट, इससे यार मेरे फीट जो है बहुत ज्यादा पतले हो जाते हैं। ये देख रहे हो स्पीड सिक्स मिल जाती है, स्लो फॉलिंग भी है और भी बहुत सारी चीजें। और मैं किसी भी चीज को मारूंगा ना तो ये देखो हवा में उड़ने लगती है।
अरे फ्रॉस्टी भाई यार आपने तो गुब्बारा बना दिया भाई इसको।
यही तो पावर है ब्रो मैजिकल ट्राइडेंट्स की, इनको यूज करके हम लोग माइनक्राफ्ट के शहर पे कब्जा कर सकते हैं। अरे चॉप तुमको गलती से लग गया, सॉरी भाई।
अरे फ्रॉस्टी भाई मैं आपको गुब्बारा लगता हूँ क्या यार, मेरे पे एक्सपेरिमेंट्स कर रहे हो
भाई? देखो गाइस मैंने बोला था मैं ट्रोल करूंगा और मैं ट्रोल कर रहा हूं।
अरे फ्रॉस्टी भाई उड़ा दिया यार आपने फिर से भाई मेरे को, देखो मैं चल जाऊंगा घर पक्का।
अच्छा अच्छा ठीक है, नहीं उड़ा रहा, नहीं उड़ा रहा भाई। हम लोग इस घोड़े को मारेंगे, ये घोड़ा फालतू का यार नौटंकी कर रहा है। ये ले तेरी तो, अरे चॉप तू फिर से भाई देख इस बार अगर तू नौटंकी करेगा ना, ये बार बार ट्राइडेंट के सामने आ जा रहा है। ये देखो क्या उड़ रहा है भाई। अरे घोड़े सर जी मजा आ गया। और कोई स्पीकी को भी उड़ाते हैं। ओए लुक एट इट, भाई बहुत फनी ट्राइडेंट है ये।
फ्रॉस्टी भाई मेरे को भी अच्छा लगा, लेकिन आप मेरे पे मत इस्तेमाल करो भाई, मेरे को मटन वगैरह खिलाओ यार।
हाँ हाँ खा भाई खा, ऐश कर। और ये देखो गाइस क्या फ्लैश की रफ्तार से जाते हैं और हम लोगों को फॉल डैमेज भी नहीं होता। ये पावर है हमारे एयर ट्राइडेंट की, लाइक सबसे बेस्ट ट्राइडेंट लगा ये मेरे को। लेकिन अभी रुक जाओ क्योंकि इससे भी बेटर बेटर ट्राइडेंट्स है। अभी के लिए बेस्ट है, पांच ट्राइडेंट और है जिनमें और भी बेस्ट विनर्स मिलेंगे। ऑलराइट गाइस अब टाइम है ट्राइडेंट नंबर टू का, जो कि है लाइटनिंग ट्राइडेंट। इसको जिसके भी ऊपर मारोगे उसके ऊपर बिजली गिरती है स्वर्ग से। देख रहे हो मतलब उस पिग को, अबे अबे ये क्या हो गया, अबे भैंस की ये क्या बन गया, ये पिगी से भाई पिगी मैन बन गया। अरे सर जी क्या हो रहा है भाई, कुछ भी हो रहा है, मैं सच बोल रहा हूँ। इस पिगी को मारू, अबे ये देखो ये क्या हो रहा है भाई, अगर किसी पिगी के ऊपर लाइटनिंग गिरेगी तो ये क्या बन गया। <laughs> भाई मेरे को बहुत फनी लग रहा है। ये लो इसको हड्डी मारेंगे, हट तेरी ऐसी की तैसी। नेदर वाले जा, नेदर वर्ल्ड में जा भाई, इधर क्या कर रहा है। ऑल राइट हम लोगों को थोड़ा गोल्ड नगेट मिल गया उससे, बट कोई बात नहीं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ लाइटनिंग ट्राइडेंट की और भी पावर। बेसिकली पहली पावर तो ये है कि आप किसी भी चीज के ऊपर जितना चाहे उतना बिजली गिरा सकते हो और भाई ऑब्वियसली उस पर आग भी लग जाएगी और इंस्टेंटली आई थिंक वो चीज मर भी जाती है। सो आई थिंक ये चीज एंडर ड्रैगन को मारने में बहुत ही ज्यादा मदद करेगी हम लोगों को। और मैं चाहूँ तो चॉप पे ही मार सकता हूँ, लेकिन चॉप एक ही बार में मर जाएगा।
फ्रॉस्टी भाई मैं आपको यार गिनी पिग लगता हूँ क्या भाई? मेरे पे मत एक्सपेरिमेंट्स क्या करो ऐसे अजीब अजीब भाई। देखो मैं सेफ एरिया में हूँ।
अच्छा ठीक है, तेरे पे नहीं तेरे घर पे करते हैं अपन लोग।
फ्रॉस्टी भाई यार मेरा घर अकेला छोड़ दो भाई, बड़ा मेहनत से बनाया भाई मैंने।
हाँ हाँ भाई, लेकिन अपन लोग को मजा बहुत आ रहा है गाइस। देखो इसने अपने छत के ऊपर बगीचा बना के रखा है, पूरा बगीचा जला के खाक कर दूंगा, समझ गया चॉप।
अरे फ्रॉस्टी भाई छोड़ दो यार, भीख मांग रहा हूँ भाई, मेरा घर अकेला छोड़ दो।
ऑल राइट गाइस बहुत भीख मांग रहा है ये, छोड़ देते हैं इस बेचारे को, ट्रोल नहीं करते। अगली बार मेरे अगेंस्ट जाएगा तेरा घर जला के राख कर दूंगा, समझ गया।
फ्रॉस्टी भाई एक तो मेरा ही घर है यार सबसे बेस्ट, आप फालतू की चीजें बनाते रहते हो भाई।
ठीक है ठीक है, ज्यादा नौटंकी मत कर। अबे ये पिगी मैन क्यों आ जाते हैं यार, इनकी क्या प्रॉब्लम है? एक सेकंड, ये थर्ड ट्राइडेंट क्या है? ओए अबे ये तो अर्थ ट्राइडेंट है गाइस। ये देखो किसी भी चीज के ऊपर अपन लोग मारेंगे ना, ओ शिट सॉरी चॉप, तेरे को अर्थ का बना दिया। ये देखो भाई ये जम गया मिट्टी, मेरे को चॉप को आजाद कर देते हैं।
फ्रॉस्टी भाई क्यों भाई मेरे को क्यों जमा देते हो भाई आप?
ऑल राइट चुप कर जा चॉप। ये देख हॉर्स को भी जमा दिया अपन लोग ने। रुक पिगी तेरी तो पिगी को क्यों नहीं हो रहा? आई थिंक इसके पैर पे मारना होगा क्या? रुको एंड पैम। ओ भाई ओए देखो जम गया पिगी। गाइस आप लोग देख रहे हो क्या जबरदस्त चीज है यार, ये किसी को भी मिट्टी में फंसा सकती है। चॉप ये ले तेरी तो, ओ शिट गिर गया मैं। एक सेकेंड कम ऑन, पैर पे निशाना मारो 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 एंड अबे भाग गया तेरी तो, ओ शिट चॉप <laughs> ते तू मर गया। <laughs> क्या बात है।
फ्रॉस्टी भाई आपने अच्छा नहीं किया, मैंने आपको बोला था ट्रोल मत करो, मर जाऊंगा मैं।
अच्छा सॉरी भाई सॉरी, माफ कर दे यार। ऑलराइट गाइस चलते हैं अपने चौथे ट्राइडेंट की तरफ जो कि है फायर ट्राइडेंट। और फायर ट्राइडेंट वेल ऑब्वियसली आग फेंकती है, लेकिन अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये आग तबाही क्यों नहीं मचा रही है। ऑब्वियसली समय लगता है यार, आग फेंकते के साथ नहीं चल जाती है, और लकड़ी में तो थोड़ा और समय लगता है। बट इससे आपको फायदा ये है, किसी भी इंसान या किसी भी फ्लेमेबल चीज को अगर आप मारोगे ना तो वो इंस्टेंटली जलने लगेगी। लाइक इस मॉन्स्टर को देखो, देख रहा है जल के मर गया भाई, मर गया लिटरली इस पिगी को देखो, ये देखो वन शॉट डेड हो चुका है हमारा प्रे यहाँ पर। और वेल ऑब्वियसली मैं इसका मांस उठा लेता हूँ, चॉप आएगा तो बहुत मारेगा मेरे को।
फ्रॉस्टी भाई अब मैं आ नहीं सकता भाई, मेरे को गेम पूरा लोड करना पड़ेगा दोबारा से, मैं मर गया इस दुनिया में।
चलो कोई बात नहीं, तू लोड कर लेना भाई। हम लोग अभी अपनी मॉड शोकेस को कंटिन्यू करेंगे क्योंकि अब मेरे पास आ चुकी है वाटर ट्राइडेंट, और वाटर ट्राइडेंट एकदम अपोजिट है फायर की। ये देखो पानी में डुबा देती है किसी को भी। अरे पिगी सर जी कहाँ चले गए भाई, उसको तो मैंने पानी के अंदर घुसा दिया। <laughs> अबे ये बाहर कैसे आ गया, मर तेरी ऐसी की तैसी। सो गाइस देखा, हम लोग किसी भी चीज को पानी में डुबा सकते हैं और मेरे को ये एबिलिटी बहुत ज्यादा पसंद आई अगर सच बोलूं तो। इनफैक्ट हर हॉर्स पे भी अपन लोग टेस्ट करें। बेसिकली हॉर्स तो एक बार में मर गया, लेकिन अगर इस पिगी को मारू, ये देखो डूब गया ना, देखा कितना जबरदस्त है, किसी भी चीज को अपन लोग जमीन के अंदर डुबा सकते हैं। सो गाइस ये ही था हमारे पांचों ट्राइडेंट्स की पावर, और मैंने चॉप को भी काफी ट्रोल कर दिया। आई होप आपको मजा आया हो वीडियो देख के। वीडियो देख के मजा आता है तो लाइक कर दो, चैनल को कर दो सब्सक्राइब, क्योंकि हमारे 2.5 मिलियन होने वाले हैं। अगर इसका पार्ट 2 चाहिए तो ऑब्वियसली मतलब 50,000 लाइक कर दो इस वीडियो पे। चलो मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, see you later and stay frosty.